ऐसा वाख्य नहीं बोलना चीह जो ख़्ष्टकारी हो सत्यप्च प्रिया हिता हो सत्य ऐसा बोलना चीह जो प्रिया और हितकारी हो स्वाथ्या अभ्यास है लगातार अपने विश्यों का जो अभ्यास करता रहे वांग मयत पुछ चते इसको वाणी का तपता है और पत्रकार जो है ये वाणी के तपकि साधनाई करते हैं क्योंकि आजकर पत्रकारिता में एक नया शब्त प्योग चला गया है क्योंकि जो लिखते हो तो निउस है वो लिखते हो, तो न्यूस है पत्र निकालते ते तो राष्टवाद के विचार को भारत्यता के विचार को जिन लोगों ने भी प्रकहर रूप से प्रकाषित करा तो आपको देखने में आएगा है कि उनोंने बहुत अच्छे पत्रकारिता के विश्वों को लगातर लिखा। एक साथत्य भाव से लिखा। गाली जी का तो संपाथ के सब लोग पड़ते हैं। लेकिन अभी जो उमेश उपाते हैं जी कह रहे थे कि टेक्नोलाजी के जोर में तीन बड़े शब्द प्रजुलित होते हैं पहला जो पूरा सोशल मीडिया में है उसमें पहला शब चलता है क्राउड सोर्सिंग क्या है तो जितना भी वैचारी क्रूप से विश्यों को बानने का करने का विश्य होता है वो क्राउड सोर्सिंग है तो जब क्राउड सोर्सिंग में एक विश्य आता है तो फिर कहता है यह क्राउड सोर्सिंग है तो इसका ट्रेंडिंग क्या है जोबी विश्य विचार में चलता है उसका Twitter पर il चुने को लोग देखते हैं विश्यार को देखता है। और जब trending का सब्हें करते हैं तो पिर अदर मैं पैसा है? तो ये पत्रकारिता के नए बिंदू और मानक खड़े हो गए है तो ये दुनिया बहुत तेजी से टेक्नोलोजी में आगे बढ़ रही है लेकिन इतना सब होने के बाद इतनी जानकारी और सुचना होने के बाद विशिष्ट पत्रकार को रहे सकते हैं और विशिष्टा को कोई प्राफ्ट कर सकते हैं वो एक बड़ी बात है जो सबसे बड़ी बात है हम भी मानते हैं पत्रकारिता जगत में सबसे बड़ा विशे है तो लेखन है मैं आज भी मानता हूँ कि लेखन में ताकत हो और लेखन में सबसे अच्छे भाव की और विश्यों की प्रकटी करन होता है आज भी जितना भी दुनिया में इंटेलेक्ट्वल आपके पास इंपूट है उसका सबसे अच्छा प्रकटी करन लेखन से ही आदा और कि और पत्रक तक शेत्र में नहीं आप अनुसंदान करोगे, आप साइन्स करोगे, आप रिसर्च करोगे, आप रिलीजिस टैक्स करोगे, आप एजुकेशन करोगे, क्योंकि सबसे बेस्ट वरम जो लंबे समय तक प्रकटी करन हमारे विचारों का सबसे अच्छे रूप में रहता है, वो खोलने के बाद चीज समात हो जाती है, खोलने के बाद जो लिखी रह जाती है, वो इसथा ही रहती है, लेकिन लेख़न के प्रिकटी करन में जो सबसे बड़ा प्क्शे है और किसी भी पत्रकरी सा के जो हमारे विधियार्ती बैठें, कि सुचना तो सब पास है, अब ऐसा तेचा नहीं आधिये समय में कोई भी सूजना है, कोई भी घटना उसका सूजना सब के पास है, Nacional सब के पास है, इस प्रिखलेन से ये जो टीवी वाले बेटे हैं, लोक पर ये होगा जिसके पास सूजना का विश्ने अच्छा हुआ है, वह तो बठा कहने हैं, लेकिन उस फैक इसका विश्लेशण अच्या और विश्लेशन प्रास्मय को यकारण अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानिक भी दिया जाता है, वो आपकी पिश्वनुमां तटस्त होगा, तथ्चे के आधार पे होगा, सत्य के आधार पे होगा, तो फिर उसका सही तरीके से उसको एक लाइक्टर अचीवमेंट, उसके पत्रकारी सा जेगत में जब गड़े शंक देखता है कि समाज में हमको यह जो ताकत है, सूचना, इंफरमेशन की जो ताकत है, इसको आगे कैसे बखाता है, कभी भी भगवत कीना था, भगवार क्या क्या कि Caesar प्यूंकर, क्या करे हैं कि कभी भी समाथ सत्व, तमस और रजतम रहित, होता ही नहीं है, मात्रा कम ज़्य उसको अच्छे तरीके से जगाएं और इस समय तो केंद्र में पुधार्मत्री नरेंद्र मोजी जी की सरकार में स्वतंत्रता और अभिवेक्ति को लेकर के बेश में अनुकूल वातावरण खड़ा हुए आठ सालों में जो सरकार मान्ये पुधार्मत्री जी के नेतर्ट में चली उसने पिछले आठ सालों में देश में सेवा के काम के मात्यम से, सुशासन के मात्यम से, गरीब कल्याण के मात्यम से, नवाचार के मात्यम से और उससे भी ज्यादा जो पाच्वा विशे है द्रड़ इच्छा शक्ति के मात्यम से आज पूरी दुनिया में एक नए मुकाम पे भारत को पहुचा है। अधार पे लई समाण दचना को पहचानके कुसोर समाण की दिशा को नजास एक विश्व समाण केंदर के माध्यम से जो एक नभधे दशक में जो विश्व समाण केंदर के स्थाप्ता की गए। वो वास्तों में इसलिए करी थी कि कई बाल समाज में जो एक अच्छी सकारांतमत राष्टवा की जो विचार वो राष्टवादी विचार सही तरीके से सही परिपेक्ष में लोगों के सामने कैसे आता। राजी जी ने जब इस विशे को शुरू किया था तो उनका विशे करने की द्रश्टी है थी और मेरा ही मानना है कि विश्व समाज केंडर ने मैं बहुत सारे उनकी पुस्तुकों और विश्व का अध्यन करता हूँ और मेरा ही मानना है कि विश्व समाज केंडर के द्वारा क ज्यादा प्रकर तरीके से तथ्य और सूचना का ज्यादा अच्छे तरीके से अनुवाल और विश्टेशन करते वे समाज के सथे के और उसका प्रकटी करण करें ऐसी मेरी शुब कामदा है